नमस्कार दोस्तों मैं रश्मी पंडिया शर्मा एक बार फिर 30 film adventures की कवी culture live show में आपका स्वागत करती हैं दोस्तों हम इस show में ऐसे कवियों को आपके सामने प्रस्तुत करते हैं जिनोंने देश विदेश में न सिर्फ अपना बल्के अपने देश का भी नाम रोशन किया है आज आपके सामने हमें एक असाधरन कवीतिरी को प्रस्तुत कर रहे हैं उन्होंने लगबग सभी रसों में कवीताएं की हैं तो आईए स्वागत करते हैं दिल्ली से आई हमारी वरिष्ट कवीतिरी डॉक्टर कीर्थी काले का नमस्कार मैं डॉक्टर कीर्थी काले एक छंद से अपने कावेपाट का प्रारम करती हूँ सुनियेगा कि लड़की जैसे जैसे बड़ी होती है वो अपने आप में क्या-क्या परिवर्तन अनुभव करती है और जो लोग उसे देखते हैं वो उसमें क्या-क्या परिवर्तन देखते हैं एक अनुभव का और observation का चंद है सुनियेगा सपनों में खोई जागी जागी सोई सोई भूल जान बूझ कर बार बार करने लगे फूल सी महक बात बात में चहक कर पत ज़र को भी जो बहार करने लगे शर्म से लाल गोरे गोरे होंगे गाल गोरी जब चुप चुप कर प्यार करने लगे तो इसी प्यार की अनुभूती का एगीत सुना रहे हैं सुनियेगा कि आखों में फा बुन की मस्ती पलकों पर पासंती हलचल मत वाला मन भीग रहा है बूंदों के त्योहार में शायद ऐसा ही होता है पहले पहले प्यार में अब ये पंक्तियां सुनेए कि पैरों की पायल चन की कंगन खन का हर आहट पर चौक चौक जाना मन का और सांसों का देहरी चूचू कर आजाना और दर्पन का खुद दर्पन से ही शर्माना और धड़कना हर धड़कन का सपनों के संसार में शायद ऐसा ही होता है पहले पहले प्यार में और गीत का सबसे अच्छा बन बैसों सर के सिनेज बन को कि भंग चड़ा कर बौराया बादल डोले नदिया में दो पाउं हिले होले होले और पहली पहली बार कोई नन्ही चड़िया अंबर में उड़ने को अपने पर खोले कि हिचकोले खाती है नईया मस्ती से मजधार में शायद ऐसा ही होता है पहले पहले प्यार में जिन पैरों में उचला करता था बचपन कैसी बात हुई की बदल गया दरपन और होता है उनमुक्त अनोखा ये बंधन रोम रोम पूजासां से चंदन चंदन कि बिन मांगे सब कुछ मिल जाता बिन मांगे सब कुछ मिल जाता आंखों के व्यापार में शायद ऐसा ही होता है पहले पहले प्यार में आंखों में फागुन की मस्ती पलकों पर पासंती हल चल मत वाला मन भीग रहा है बूंदों के त्योहार में शायद ऐसा ही होता है दोस्तों हमें विश्वास है कि आप कोई वीडियो जरूर पसंद आया होगा तो इस पर कमेंट करके लाइक और शेयर करें और हां सब्सक्राइब करके बेल ऐकन दवाना ना भूलें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास अगर आप अगर अपने लिखीवी कोई कवीता या गीत लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं तो ये शोव आप ही के लिए हैं आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं और अगर आप अपने शेयर में मुशारा या कवी सम्मेलन कराना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप हमें कॉंटेक्ट क झालस पे! झालस पे!